नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक नए वीडियो में। दोस्तों इस वीडियो में बताने वाला हूं कि अगर आपके पास iQOO Z5 है या फिर Z7 है तो आप किस तरह से सिम इंसर्ट करके नेटवर्क की सेटअप कर सकते हो। तो सिम इंसर्ट करके नेटवर्क सेटअप करेंगे यहाँ पे। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे सिम ट्रे में आपको पिन इंसर्ट करके सिम ट्रे को बाहर निकाल लेना है और सिम ट्रे निकल जाएगा तो आप देख पाओगे कि दोनों तरफ आपके सिम इस तरह से लगते हैं और इसमें मेमोरी कार्ड आपका नहीं लगता है। तो यहाँ पे किसी भी एक ट्रे में आपको सिम इस तरह से डाल देना है। जो येलो वाला पार्ट होगा यानी कि जो मेटल वाला पार्ट होगा ये ऊपर की तरफ होगा और आप इधर भी डाल सकते थे, लेकिन फ़िलहाल मैं एक ही सिम इंसर्ट करूँगा। तो एक सिम यहाँ पे डाल करके और आपको इंसर्ट कर देना है। इंसर्ट करने के बाद आपको यहाँ पे डायरेक्टली स्क्रीन पे कुछ भी आए आपको सेटिंग पे जाना है। अभी मैंने सिम में पिन लगा रखा है, तो सिम में अगर पिन लगा हुआ है आपके भी सिम में तो सिम का आप पासवर्ड यहाँ पे एंटर कर दोगे। वैसे आपसे नहीं मांगा जाएगा, आपके मोबाइल में मे भी कि आपके सिम में नहीं लगा हुआ हो। तो आपको सेटिंग पे चले जाना है। सेटिंग पे जाने के बाद आपको ऐसे स्क्रॉल करना है, नेटवर्क एंड इंटरनेट पे जाना है। इस पे जाओगे तो SIM card and mobile network का ऑप्शन मिलता है, इस पे जाना है आपको। इसमें जाओगे तो आपका यहाँ पे SIM card, SIM two, SIM two और यहाँ पे देख सकते हो सिम टू, यानी कि सिम टू मैंने इंसर्ट कर रखा है और सिम वन में मैंने कोई भी sim card इंसर्ट नहीं कर रखा है। तो सिम टू पे आप क्लिक कर लोगे। सिम टू की पूरी सेटिंग है। अगर आपने दो सिम डाल रखा होता तो आप इसको भी इसी तरह से सेटअप करते जैसे मैं इसको कर रहा हूँ। तो पहले मैं एक करके दिखा देता हूँ। यहाँ से आप सिम को बंद कर सकते हो, यहाँ से ऑन कर सकते हो। यहाँ पे आप सिम का नाम, जैसे कि मान के चलो एयरटेल का सिम है, कोई भी आइडेंटिफिकेशन के लिए आप यहाँ पे नाम रख दोगे जो भी आप रखना चाहते हो। और इसके बाद आप चाहो तो यहाँ पे जो एक कलर होता है आप चेंज कर सकते हो, जैसे कि मैंने रेड कर दिया। और यहाँ पे नंबर होता है, आप चाहो तो सिम का नंबर आप डाल सकते हो, वरना आप लीव कर सकते हो। इसके बाद जो इम्पोर्टेंट सेटिंग होता है अब वो आ जाता है, तो आपको रोमिंग ऑन करके रखना है, क्योंकि आउटर स्टेशन में या फिर कहीं कहीं ऐसा लोकेशन होता है जहाँ पे नेटवर्क आपका नहीं आता है, तो उस समय रोमिंग आपको ऑन करना पड़ता है। तो आप इसको ऑन कर लीजिए, इससे आपका कोई भी एक्स्ट्रा पैसा नहीं लगता है या फिर एक्स्ट्रा चार्ज नहीं लगता है। आपको यहाँ पे प्रेफर्ड नेटवर्क टाइप का ऑप्शन मिलता है, इसमें आप चाहो तो फाइव जी आप कर देना, मतलब कि आपको four G, three G, two G और ये फाइव जी प्रेफर्ड है ना, तो फाइव जी आपको कर लेना है। इसके बाद ये ऑटोमेटिकली सेलेक्ट रहने देना है, इसको कुछ भी नहीं छेड़ना है। और इसके बाद यहाँ पे थ्री डॉट पे जाके एक बार इसको रीसेट कर लेना है ए पी एन को। नीचे में वोल्ट को इनेबल करके रखना है, वोल्ट इनेबल नहीं होगा तो डायरेक्ट वीडियो कॉलिंग का ऑप्शन आपका मिस हो जाएगा, तो इसको आप ऑन कर लोगे। वाईफाई कॉलिंग पे जाओगे, ये तो आप ऑन करोगे ही करोगे, साथ में इस पर क्लिक करके कॉल ओवर वाईफाई कर लोगे।
इसके बाद कैरियर वीडियो कॉलिंग का ऑप्शन भी आपको इनेबल रखना है डायरेक्ट वीडियो कॉल के लिए। तो इतनी सेटिंग आपको कर लेनी है सिम टू के लिए। इसी तरह से सिम वन के लिए भी आपको यहाँ पे सेटअप कर लेना है। जब आप ये दोनों सेटअप कर लेते हो तो आपको यहाँ पे एसएमएस का ऑप्शन मिलता है, फ़ोन कॉल का ऑप्शन मिलता है, मोबाइल डेटा का ऑप्शन मिलता है। देखो एसएमएस के ऑप्शन पे जा करके आप सेलेक्ट कर सकते हो, जैसे कि मैंने एक ही सिम डाल रखा है तो एयरटेल एयरटेल ही यहाँ पे सब कुछ शो हो रहा है। आप यहाँ पे चाहो तो ऑलवेज आस्क कर सकते हो या फिर आप कोई एक सिम चुन सकते हो कि जब मैं एसएमएस करूँ तो बाय डिफ़ॉल्ट रूप से एयरटेल से ही होगा, जब मैं कॉल करूँगा तो एयरटेल से ही होगा, मोबाइल डेटा मेरा एयरटेल से ही चलेगा। तो आप चुन सकते हो यहाँ पे क्लिक करके। अभी मैंने एक डाल रखा है इसलिए ऑप्शन नहीं आ रहा है, आपने अगर दो सिम डाल रखा होगा तो आपका ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे सिम मैंने डाल दिया है। अब आप यहाँ पे इंटरनेट का इस्तेमाल कर सकते हो। और अगर आपको अब कुछ सेटिंग करना है, जैसे कि मान के चलो मोबाइल डेटा ऑन करना है तो मोबाइल डेटा आप ऑन कर सकते हो। यहीं पे आप होल्ड करके रखोगे तो डायरेक्ट आप मोबाइल डेटा के ऑप्शन पे चले जाओगे तो यहाँ से नेट ऑन कर सकते हो और ऑफ़ कर सकते हो और वही सेटिंग पे चले जाते हो। तो इस तरह से आप इस्तेमाल कर सकते हैं। रही बात नेटवर्क इशू आता है आपको या कोई प्रॉब्लम आता है तो आप आई बटन के प्लेलिस्ट से वीडियोस को देख सकते हैं या फिर डिस्क्रिप्शन में भी प्लेलिस्ट मिल जाएगा iQOO के नाम से, तो वहाँ से वीडियोस को देख सकते हैं। तो वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।